दोस्तो सेफटी के माइने हमाई लिए काफी ज़दा बढ़कर होते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में भी हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे ही गैजेट्स के बारे में जिनका इस्तेमाल आप सेल्फ डिफेंस के लिए कर सकते हैं यानि कि किसी भी तरीकी की एमर्ज सेल्फ डिफेंस रिंग दोस्तो सेल्फ डिफेंस के लिए काफी सारी तरीकों का इस्तेमाल किया जा सकता है लेकिन कुछ देसी तरीके काफी ज़्यादा फाइदे मंद होते हैं तो इनी देसी तरीकों में होती है आपकी इस तरीके की रिंग जो की बड़ी ही मज़ेदार र जिसे कि आप अलग-अलग style में purchase कर सकते हैं लेकिन जब आप इसे open करते हैं तो इसमें एक sharp knife चुपी होती है यानि कि ये sharp knife अगर आप किसी पर भी इस्तिमाल एक बर करेंगे तो दुबारा आपकी तरफ पलटकर नहीं देखेगा और दोस्तों अगर आप चाहें तो इस तरीक secret weapon चाहते हैं जिसे कि आप self defense के लिए इस्तेमाल कर सकें तो ये gadget बेहत मज़ेदार रहेगा इस काम के लिए क्योंकि ये बिना किसी के नजर में आये अपना काम कर देता है fast strike self defense whip दोस्तों कभी कभी कुछ जैगे ऐसी होती है जहां पर हमेशा हमें डर लगा रहता है किसी भी अंजान खत्रे का तो अगर आप चाहें तो carry कर सकते हैं ऐसी situation में एक ऐसी secret weapon को जो कि हमेशा आपका साथ निभाएगा क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसी foldable stick होती है जिसे इस्तिमाल करना बहत आसान रहेगा अगर आपको हलका साभी किसी से खत्रा लगता है तो आप फौरण इसका इस्तिमाल कर सकते हैं ये एक foldable stick होती है जिसे कि आप fold भी कर पाएंगे जिसे कि ये carry करने में बेहत आसान हो जाएगी और आसानी से आप जब चाहें इसे open करके किसी पर भी strike कर पाएंगे. तो दोस्तो इस तरीकी का gadget girls वगरे क्लिक काफी जुने important हो जाता है अगर आप morning सुबह jogging पर जा रहे हो या फिर late night घर लोटती हो तो आप अमेशा इसे अपने साथ रखते हैं जिसे की जरुद पढ़ने पर आप इसका इसका इस्तिमाल कर सकें. गार डॉग इलेक्टरा दोस्तो अगर आप girls safety को लेकर aware हो तो ये gadget खास तोर पर girls के लिए ही बनाया गया है जिसे की आप किसी को gift कर सकते हैं उनकी safety के लिए. इसके खास बात ये होती है कि ये दिखने में एकदम lipstick जैसा लगता है जिसे as a keering इस्तेमाल किया जा सकता है. क्योंकि अगर इसे कोई भी दूर से देखेगा तो उसे एकदम lipstick जैसी देखने में लगेगी. लेकिन दोस्तों ये एक stand gun होती है जिसका इस्तेमाल किया जा सकता है किसी भी तरीके की emergency situation में. अगर आपको हलका सा भी thread नजर आ रहा हो आपके सामने तो फॉरण आप इसे open करके इस्तेमाल कर सकते हैं. दोस्तों इसमें एक handred lumin की LED light भी लगी होती है जिसका इस्तेमाल किसी को भी emergency situation में signal देने कले भी किया जा सकता है. हलाकि ये एक torch की तरह भी आपके लिए काम करेगी जिसे की राद विराद आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे. तो अगल safety के लिए दोस्तों ये gadget बड़ा ही मज़ेदार हो जाता है क्योंकि देखने में तो ये एकदम lipstick जैसा लगता है लेकिन असल में ये बहुत ही ज़दा powerful stun gun होती है. एक्यूफायर दोस्तो pepper spray को हमेशा से एक बहतरीन self defense का ओजार माना जाता रहा है क्योंकि इसकी मदद से आसानी से लोगों को चक्मा दिया जा सकता है. तो अगर आप भी चाते हैं एक ऐसा gadget जिसका इस्तिमाल आप as a paper spray कर सकें तो इस्तिमाल कर सकते हैं इस तरीके की कीरिंग को. दोस्तो देखने में तो ये एकदम कीरिंग जैसा gadget होता है लेकिन दोस्तो ये एक paper spray होता है जिसका इस्तिवाल करके आप आसानी से किसी को भी चक्मा दे सकते हैं. इस paper spray की खास बात ये होती है कि इसका shot एकदम clear होता है इसमें एक laser pointer दे रखा होता है जिसे कि आप किसी को target कर सकते हैं और जैसे ही आप इसकी बटन को प्रेस करते हैं तो इससे paper spray बहुत तीजी के साथ बहार निकल के आता है जिसे की दूर खड़ा विक्ती भी असानी से इ तो इस तरीके का gadget इस्तेमाल करने में बेहत आसान और size में छोटा होता है तो अब अगर आप भी चाहें तो इसे precautions के तौर पर अपने साथ carry कर सकते हैं दोस्तो कभी कभी हमें चीजों को आगे बढ़कर खुदी tackle करना पड़ता है यानि कि अगर आप कभी ऐसी situation में फस जाए जहां पर आपकी मदद करने वाला कोई ना हो तो आपको ऐसी situation में खुदी आगे बढ़कर अपनी जान बचानी पड़ती है तो अगर आप चाहते हैं लेकिन दोस्तो इसके अपर section में एक button लगई होती है और जैसे ही आप इस button को दवाएंगे तो इससे तेजी से एक रसी जैसी चीज बाहर निकल कर आती है जो कि फॉरण आपके सामने target पर लपिट जाएगी जिससे कि वो पूरी तरीके से बन जाएगा दोस्तो ये process इतनी ज आकरी में आप उसे पैरों को जब बान देते हैं तो वो किसी भी तरीके से आप पर attack नहीं कर सकता तो बड़ा ही मज़ेदार तरीका रहता है ये किसी को भी चक्मा देने का जिससे कि इसका इसका इस्तेमाल आप आसानी से अपनी self defense के लिए कर पाएंगे automatic bear tactical pen दोस्तो कभी-कभी छोटी-छोटी चीजे भी बहुत ज़्यादा important हो जाती है तो अगर आप भी चाते हैं ऐसी छोटी-छोटी चीजों में एक secret weapon को छूपा कर रखना जिसका इस्तेमाल आप एक emergency situation में कर सके तो एक बार try कर सकते हैं इस तरीकी के pen को दोस्तो वैसे तो ये एकदम पूरी तरीके से normal pen होता है जिसका इस्तेमाल आप लिखने में कर सकते हैं लेकिन अगर कोई ऐसी emergency situation आ जाती है जहाँ पर आपको कार्च का glass break करना हो तो वहाँ पर आप इसका इस्तेमाल as a glass breaker कर सकते हैं वहीं दोस्तो इसमें आपको LED torch के भी option दे रखे होते हैं जहाँ पर आप इसका इस्तेमाल dual mode पर कर पाएंगे यानि की normal torch की जैसे भी कर सकते हैं और आप किसी को signal देने के लिए इसे blinking mode पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो बड़ा ही मज़ेदार रहता है दोस्तो इस तरीकी का pen जो की एक normal pen के साथ साथ एक बैतरीन gadget भी होता है जो कि emergency situation में आपके काम आएगा इस pen को काफी ज़दा मजबूत और rough and tough situations के लिए बनाये गया है इसलिए इसमें molecular gate aluminium का इस्तेमाल किया गया है जिससे कि जब आप इससे glass break करेंगे तो किसी भी तरीके का कोई भी इस पर असर नहीं होने वाला और साथी दोस्तों इ जिससे कि आपके हाथ में ये आसानी से grip हो सके तो दोस्तों काफी सारी छोटी-छोटी चीजों को ध्यान में रखा गया है इसे बनाते समय तो अगर आप भी चाहें तो एक बार इसका इसका इस्तेमाल करके जरूर देखिएगा क्योंकि कभी-कभी छोटी-छोटी चीजे ब लोगों को अवेर करने का तो दोस्तों अगर आप चाहें तो ट्राइ कर सकते हैं इस तरीकी की गैजट को जो की एक मिनी अलाम की तरह हमेशा आपके साथ रहेगा दोस्तों ये एक विशल होती है जिसमें की एक अलाम भी इन बिल्ट होता है यानि कि जब इसमें बैटरी होत जिसे की लोगों का ध्यान आप पर जाए और लोग आपकी मदद कर सकें तो अगर आप भी चाहते हैं सेफटी गैजट के तौर पर हमेशा इसे साथ रखना तो एज़ा की रिंग हमेशा आप अपने साथ इसे रख सकते हैं आइडल कंसील गन दोस्तो सेफट डिफेंस के लिए गन्स का इस्तेमाल तो बहुत ज़्यादा किया जाता है लेकिन दोस्तो गन्स की एक खास बात ये होती है कि वो थोड़ी सी भारी होती है और साथ ही उसका साइज कुछ ऐसा होता है कि अगर आप उसे कहीं भी लेकर जाते हैं तो लोग आपको घूर घूर कर देखने लगते हैं तो अगर आप चाते हैं अपनी गन्स को सेक्रिटली अपने साथ कैरी करना तो इस्तेमाल कर सकते हैं एक बार इस तरीकी की gun को जो की बड़ी ही मज़ेदार रहेगी दोस्तो इसकी design को कुछ इस तरीकी से बनाया गया है कि ये normal एकदम smart phone की तरह लगती है यानि कि इसका size इतना ज़्यादा कम होता है कि आप अपनी pocket में आसानी से इसे लेकर carry कर सकते हैं और जरूरत परने पर आप आसानी से इसे open कर पाएंगे तो दोस्तो इस फोल्डेवल gun की मदर से आप आसानी से अपनी gun को हमेशा अपने साथ carry कर सकते हैं वो भी बिना किसी की नजर में आये हुए म्यूनियो striking chain दोस्तो इस वीडियो में अभी तक आपने काफी सारे ऐसे gadgets देखी जो की एक से बढ़कर एक advanced technology का नमूना होते हैं लेकिन दोस्तो अब मैं आपको एक ऐसा gadget दिखाने वाला हूँ जो की आपके लिए पूरी तरीके से safe होगा लेकिन आपके enemy के लिए उतना ही ज़्यादा खतरनाग तो मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ इस खूपसूरत सी दिखने वाली कीचेन के बारे में दोस्तो वैसे तो यह एकदम चाबी का गुच्छा होता है जहाँ पर आप अपनी कीज वगरा को लगा पाएंगे लेकिन दोस्तो इसे कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि अगर आप एक बार इससे किसी पर वार करते हैं तो यह यकीनन उसे पूरी तरीके से घायल कर देगी यानि कि अगर आपने एक दो बार भी इसे सही से इस्तेमाल कर लिया तो आपका अपोनेंट दोबारा उठने लाइक बिल्कुल भी नहीं बचेगा दोस्तो यह कीरिंग देखने में जितनी ज़्यादा खुबसूरत लगती है उतनी ही ज़्यादा खतरनाग भी होती है लेकिन इसकी खास बात ही होती है कि आप इसे आसानी से लेकर कहीं भी कैरी कर सकते हैं और किसी को भी इस बात का सक नहीं होगा कि आपके पास इतना ज़्यादा खतरना खतियार है दोस्तो इससे साथ रकना पूरी तरीके से लीगल है जिससे कि आप इसका इस्तेमाल as a kitchen कर सकते हैं तो इस तरीके की बहतरीन और घातक गैजट के लिए एक लाइक तो बनता है तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर आपने देखे कुछ ऐसे गैजट से जिनका इस्तेमाल self-defense के लिए किया जा सकता है तो यकीनन आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो फटाफट इसे लाइक कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा ताकि इसी तरीके के मज़ेदार गैजट के इंफॉर्मेशन साब तक पहुंचती रहें वही अगर आप इन में से किसी भी गैजट को पर्चेस करना चाहते हैं तो डिसक्रिप्शन बॉक्स में आपको इनके लिंक्स मिल जाएंगे जहां से जाकर आप उन्हें पर्चेस कर सकते हैं फिलाल तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए नमस्कार दोस्तों जैहिन वंदे मातरम